आज हम लोग बात करने वाले हैं BA part 1 history honours का ये चैप्टर 5 है। चैप्टर 5 का ये भाग 2 है। ये भाग 1 हम लोग बहुत अच्छा से पढ़ लिए थे, अगर आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहां से देख सकते हैं, या इसी चैनल पर प्लेलिस्ट भी बना हुआ होगा, वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए आज ये चैप्टर 5 का ये objective question पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। चलिए हम लोग शुरू करते हैं और इसमें कुछ क्वेश्चन भी पूछेंगे, उसका आंसर आपको कमेंट में लिखकर बताना होगा। ऋग्वेद के कौन से मंडल में वर्ण व्यवस्था से संबंधित है? कौन सा ऋग्वेद के कौन से मंडल, कौन सा मंडल वर्ण व्यवस्था से संबंधित है? मैं यहाँ पर नहीं होगा। ऋग्वेद के कौन सा मंडल वर्ण व्यवस्था से संबंधित है? छठवां मंडल, आठवें मंडल, नौवें मंडल या दसवां मंडल? तो ऋग्वेद का जो दसवां मंडल है इसमें वर्ण व्यवस्था का वर्णन किया गया है पुरुष सूक्त में। पुरुष सूक्त में वर्ण व्यवस्था का वर्णन किया गया है। और वर्ण व्यवस्था, वो भी वर्ण व्यवस्था कितने प्रकार के, वर्ण, वर्ण व्यवस्था कितने प्रकार के? चार प्रकार के। चार प्रकार के वर्ण व्यवस्था का वर्णन किया गया है। वो भी चार प्रकार कौन कौन से हैं आप सबको भी पता होगा। चार प्रकार, सबसे पहला ब्राह्मण, ब्राह्मण, दूसरा नंबर में क्षत्रिय, तीसरा नंबर में वैश्य, तीसरा नंबर वैश्य और चौथा नंबर शूद्र। ये चारों वर्ण व्यवस्था का वर्णन किया गया है ऋग्वेद के दसवें मंडल में। और ऋग्वेद दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में चारों, उम, वर्ण व्यवस्था का वर्णन किया गया है। लेकिन एक और बात समझने वाली है, उस समय हम क्या बताए थे कि जो ये वर्ण व्यवस्था है, ये जो वर्ण व्यवस्था है उस समय किस चीज पर आधारित थी? ये क्या जन्म के आधार पर था या कर्म के आधार पर था? तो जो, अ, उस समय का जो वर्ण व्यवस्था था, उस समय का जो वर्ण व्यवस्था था वो कर्म पर आधारित था। कर्म पर, यानी जो काम करेंगे उस वर्ण व्यवस्था में आ जाएंगे। जैसे ब्राह्मण में कौन कौन आते थे? जो, अ, पुरोहित होते थे, जो पूजा पाठ करवाते थे, वो जो शिक्षक होते थे, जो शिक्षा देते थे, मतलब किसी को ज्ञान देते थे, वो सब ब्राह्मण में आ जाते थे। क्षत्रिय में कौन कौन आते थे? क्षत्रिय में जो राजा होते थे, यानी राजा जो युद्ध लड़ते थे, सैनिक, राजा के कर्मचारी, ये सब क्षत्रिय में आ जाते थे। जितने भी लोग होते थे ये सब क्षत्रिय। वैसे कौन होते थे? वैसे होते थे व्यापारी, जो व्यापार करते थे या छोटा मोटा जो काम करते थे, जैसे किसान हो गए, ये सब वैसे में आ जाते थे। शूद्र में कौन आ जाते थे? जो मजदूर होते थे, जो मजदूर या दास जो होते थे, दास का तो ज्यादा प्रमाण नहीं मिला, जो मजदूर होते थे वो सब शूद्र में आ जाते थे। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, समझ लिए होंगे। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है?
अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद में कौन से देवता को पुरंदर कहा गया है? ऋग्वेद में कौन से देव-, सूर्य, इंद्र, वरुण या डी, इनमें से कोई नहीं। इंद्र को पुरंदर कहा गया। उस समय के सबसे प्रसिद्ध जो देवता थे वो इंद्र ही थे, क्योंकि वर्षा के लिए जब भी वर्षा नहीं होता था, किसके लिए, वर्षा के लिए किसकी आराधना की जाती थी, किसकी पूजा पाठ किया जाता था? इंद्र का ही पूजा पाठ किया जाता था, ध्यान रखिएगा। तो इंद्र उस समय जो थे शुरुआती में ऋग्वैदिक काल में इंद्र सबसे प्रसिद्ध जो देवता थे इंद्र ही थे। तो आपको कमेंट में अब लिख कर बताना है। अब देखिए कमेंट में आपको क्या क्या लिख कर बताना है, क्योंकि चैप्टर पढ़ाते समय आपको पूरा विस्तार से बताए थे। और सबको कमेंट में ये आंसर लिख कर बताना है, तभी तो हमें पता चलेगा आप पढ़ रहे हैं क्या कर रहे हैं। कमेंट में लिख कर बताना है आकाश के देवता, आकाश के कम से कम दो गो देवता का नाम बताना है। फिर अंतरिक्ष, अंतरिक्ष के दो गो देवता का नाम बताना है। और उसके बाद पृथ्वी के दो गो देवता का नाम बताना है। आ, जो वैदिक काल में ये सब देवता थे ना, आकाश के देवता कौन कौन थे, अंतरिक्ष के देवता, पृथ्वी के देवता, ये सब दो दो गो देवता का नाम लिखकर आपको कमेंट में जरूर बताना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन देखिए, ये बारह नंबर क्वेश्चन है। ये अगला क्वेश्चन क्या है? तेरह नंबर क्वेश्चन। देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन क्या है, योग दर्शन के प्रवर्तक निम्न में से कौन है? योग दर्शन के प्रवर्तक कौन है निम्न में से बताना है, जैसे कपिल, गौतम, पतंजलि या डी, इनमें से कोई नहीं। तो योग दर्शन के प्रवर्तक जो है वो पतंजलि है। योग दर्शन के प्रवर्तक पतंजलि। कपिल जो है वो सांख्य दर्शन के प्रवर्तक है। सांख्य दर्शन के प्रवर्तक कौन है? कपिल हैं। और गौतम कौन से दर्शन के प्रवर्तक है? ये न्याय दर्शन के प्रवर्तक जो है वो गौतम है, ध्यान रखिएगा। और पतंजलि योग दर्शन के प्रवर्तक है, सांख्य दर्शन गौतम, और ये जो न्याय दर्शन, सॉरी, जो कपिल हैं वो सांख्य दर्शन के हैं। कपिल जो है वो सांख्य दर्शन के हैं, और ये गौतम जो है वो न्याय दर्शन के, और पतंजलि जो है वो योग दर्शन के हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, प्राचीन व्याकरण ग्रंथ अष्टाध्यायी के रचनाकार कौन है? जो प्राचीन व्याकरण ग्रंथ है अष्टाध्यायी, उसके रचनाकार कौन है? गौतम, पाणिनि, पतंजलि या डीन में से कोई नहीं। तो इसके जो रचनाकार है वो पाणिनि है, ध्यान रखिएगा। व्याकरण ग्रंथ अष्टाध्यायी के रचनाकार पाणिनि है। चलिए आगे बढ़ते, अगला क्वेश्चन क्या है, आ, संस्कारों की कुल कितनी संख्या? उस समय जो वैदिक काल में जो संस्कार, अभी तक तो संस्कार चलते हैं, कुल संस्कारों की संख्या कितनी होती है, कितने प्रकार के एक व्यक्ति के जीवन में कितने प्रकार के संस्कार किए जाते हैं? चार, बारह, सत्रह या सोलह। तो सोलह प्रकार के संस्कार होते हैं। संस्कार कुल कितने प्रकार के होते हैं? सोलह प्रकार के संस्कार होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
किसने कहा था कि आर्य सप्त सैंधव प्रदेश से आए थे? देखिए अलग अलग जो इतिहासकार थे, इतिहास में जो रुचि रखने वाले लोग थे, वो अपना अनुमान सिर्फ लगाते हैं। ये मत सोचिएगा कि ये ऐसे क्यों बोल रहे हैं। कुछ आ, जो इतिहासकारों ने कहा कि आर्य मध्य एशिया से आए थे, कुछ ने कहा उत्तरी ध्रुव से आए थे, कुछ ने कहा तिब्बत से आए थे, कुछ ने कहा दक्षिणी रूस से आए थे, कुछ इतिहासकारों का कहना है कि ब्रह्मर्षि देश से आए थे। ये अलग अलग इतिहासकार उनके बारे में जानकर, मतलब ग्रंथों से समझकर और ये समझने की कोशिश करते थे कि आखिर ये कहाँ से आए थे। सभी लोगों ने अपना अपना सिर्फ राय रखा था। ये मत सोचिएगा कि ये इतिहासकार ऐसा क्यों बोल रहे थे, ये तो गलत बोल दिए, गलत बोल दिए तो मतलब वो गलत इतिहासकार है, ऐसा नहीं। ये अनुमान सभी लोग लगा रहे थे ना, ये कोई निश्चित थोड़े है, ये कोई मैथ थोड़े है कि जिसका आंसर नहीं आया वो गलत है। मैथ में ना ऐसे होता है कि जिसका आंसर नहीं आया वो गलत है, नहीं, इसमें ऐसा नहीं है, क्योंकि इसमें सभी लोग अपने अपने क्षमता के अनुसार अनुमान लगा रहे थे कि हाँ ये कहाँ कहाँ से, ये आ, आर्य कहाँ से आए थे, उनके बारे में समझकर जानकर अनुमान लगा रहे थे। तो देखिए किसने कहा था कि जो आर्य है वो कहाँ से आए थे? सप्त सैंधव प्रदेश से। किसने, आखिर किसने कह दिया कि आर्य जो है वो सप्त सैंधव प्रदेश से आए थे? Dayanand Saraswati, Max Muller, doctor Avinash Chandra और उसके बाद बाल गंगाधर तिलक। तो देखिए ये डॉक्टर अविनाश चंद्र जो थे, इन्होंने कहा था कि आर्य कहीं से, ये सप्त सैंधव प्रदेश में ही रहने वाले थे। और सप्त, देखिए सप्त सैंधव प्रदेश कौन? सिंधु और उसके आसपास वाली नदियां। तो जो आर्य शुरू में आए थे, आर्य शुरू में आए थे वो कहाँ पर रह रहे थे? यहीं पर ना, सप्त सैंधव प्रदेश में ही रहे थे। ये अविनाश चंद्र का कहना था कि आर्य कहीं से आए नहीं थे, यहीं के थे, सप्त सैंधव प्रदेश के थे और यहीं पर रह रहे थे। और अलग अलग इतिहासकार अलग अलग, जैसे दयानंद सरस्वती का कहना था कि ये तिब्बत से आए थे, या मैक्स मुलर का कहना था कि मध्य एशिया से आए थे, बाल गंगाधर तिलक का कहना था कि उत्तरी ध्रुव से आए थे। तो सभी इतिहासकार अपना अपना सिर्फ मत रख रहे थे कि हाँ ऐसे हो सकता है। ये मान लीजिए कि किसी का अनुमान सही हो सकता है, किसी का अनुमान गलत हो सकता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए, और ये इतिहास में कुछ भी निश्चित नहीं किया जा सकता कि ऐसा ही हुआ था, ऐसा ही हुआ होगा, होगा चलता है इतिहास में। क्या चलता है कि उसके अनुमान हम लोग सिर्फ लगा लेते हैं कि ये ऐसे हुआ होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सप्त सैंधव प्रदेश से कौन बोला था? डॉक्टर अविनाश चंद्र। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? वैदिक काल में गंगा यमुना द्वाब को क्या कहा जाता था? वैदिक काल में जो गंगा यमुना द्वाब था उसको क्या कहा जाता था? सप्त सैंधव प्रदेश, ब्रह्मर्षि देश या मध्य देश या डी इनमें से कोई नहीं। तो ब्रह्मर्षि देश उसको कहा जाता था। गंगा यमुना द्वाब को क्या कहा जाता था? ब्रह्मर्षि देश। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? वैदिक संहिताओं में कितने नदियों का उल्लेख मिलता है? इकतीस, पच्चीस, अठारह, बारह। तो इसमें कोई ऐसे निश्चित नहीं होता है, इकतीस से अधिक, लगभग इकतीस गो, लगभग लगभग 31 नदियों का उल्लेख मिलता है। वैदिक संहिताओं में कुल 31, मतलब वेदों में कुल 31 नदियों का उल्लेख, या इससे ज़्यादा भी हो सकता है, समझ लीजिए इतने नदियों का उल्लेख मिलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, सभा और समिति किसको सलाह देती थी? सभा और समिति दो गो संस्था थी उस समय आ, वैदिक काल में, तो ये किसको सलाह देती थी? सेनापति, सैनिक, राजा या डीन में से कोई? तो राजा को ये सलाह दोनों देती थी, और राजा इनको सलाह को मानना अनिवार्य था, क्योंकि यही राजा को भी नियुक्ति का आ, जिम्मेवारी किसको दिया गया था? सभा और समिति को। उस समय बहुत, देखिए ऋग्वैदिक काल में, ऋग्वैदिक काल में बहुत ही ये दोनों संस्थाएं बहुत ही ताकतवर थी, लेकिन जैसे ही ऋग्वैदिक काल के बाद उत्तर वैदिक काल धीरे धीरे बढ़ने लगा, राजा का वर्चस्व बढ़ने लगा, अब इन सभा और समिति का पावर धीरे धीरे कम होने लगा, शक्ति कम होने लगा और राजा का शक्ति बहुत ज्यादा बढ़ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्न में से कौन सी नदी का प्राचीन नाम विपाशा नदी है? रावी नदी, ब्यास नदी, सतलज नदी या डी इनमें से कोई नहीं। कौन सा नदी जो है उसका नाम जो है विपाशा है? तो ये ब्यास नदी का जो प्राचीनतम नाम है वो विपाशा है। रावी नदी का तो आपको पता है पारुष्णी नदी है। रावी को क्या कहा जाता है? पारुष्णी नदी कहा जाता है। सतलज को सूत्रदु, आ, आ, सुत्रुदी कहा जाता है। ये इसको आ, सतलज को सुत्रुदी नदी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, सुत्रुदी नदी। रावी को पारुष्णी नदी, प्राचीन समय में उसको पारुष्णी नदी कहा जाता था, इसको सुत्रुदी नदी, और ब्यास, ब्यास नदी को विपाशा नदी यहाँ पर कहा जाता था, ध्यान रखिएगा। तो ये चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम लोग इसका सब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी कि लॉन्ग क्वेश्चन जो होता है उसको देखेंगे, और ये भी सीखेंगे कि लॉन्ग क्वेश्चन का आंसर कैसे लिखा जाता है। तो हमें लगता समझ में आ गया होगा। अब इसमें कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप कमेंट में पूछ सकते हैं, हमें लगता समझ में आ गया होगा।